नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. तो आज मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ और आप सभी बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेशंस जिनको भी दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर स्पॉट राउंड टू के अंदर कॉलेजेस मिल गए हैं। मुझे शाम के छः बजे के बाद से काफ़ी सारे कॉल्स आ रहे हैं, भैया मुझे ये कॉलेज मिल गया, भैया मुझे वो कॉलेज मिल गया, मुझे ये बता दो वो बता दो। सो काफ़ी सारी चीज़ें हैं, आराम से बात करते हैं, शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट और लॉस के। सो यार मैंने ऑलरेडी कॉन्ग्रेचुलेशंस बोल दिया है आप लोगों को जिन बच्चों को कॉलेजेस मिल गए हैं एंड जिनको नहीं मिले यार उन लोगों को दुखी होने की बात नहीं है। कॉलेज है मतलब ऐसा इतनी बड़ी बात नहीं है अगर आपको अभी नहीं मिला है तो ठीक है, मतलब हमारे पास ऑप्शंस हैं। अगर आपने बैकअप ले रखे थे तो वो बैकअप अभी ही काम आएंगे, मतलब इसीलिए थे वो बैकअप। अगर आपने DU सोल में ले रखा था, ठीक है, मतलब आपने वहाँ पे अप्लाई कर रखा था, या फिर आपने अगर आप गर्ल कैंडिडेट है तो आपने एन सी वेब में अप्लाई कर रखा था, आपको वहाँ पे एडमिशन मिला हुआ था। सो हाँ, बैकअप आपको रखने चाहिए थे। सो अगर आपने बैकअप रखे हुए हैं तो अच्छी बात है। अब मेरे को आप लोगों से कुछ बातें करनी है थोड़ी बहुत, मतलब मेरे को कुछ बातें बतानी है। स्पॉट थ्री होगा नहीं होगा उसके बारे में भी बताऊंगा, बट उससे पहले मुझे ये बताना है कि काफ़ी सारे मेरे ऐसे बच्चे भी हैं जो कि IPU यूनिवर्सिटी में थे या फिर दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में थे, अब उनको दिल्ली यूनिवर्सिटी मिल गई है। तो अगर आपका कोई भी डाउट है ना, फी आपकी जो सीट एक्सेप्टेंस है, ठीक है, अभी आपको एक्सेप्ट करनी है, सो एक्सेप्टेंस के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप उनसे डायरेक्टली पूछ सकते हो कि भैया ये बता दो वो बता दो, ठीक है, मैं आप लोगों को बता दूंगा कौन सा कॉलेज अच्छा है। जो में मतलब किसी में अगर आप पहले से हो तो उसको छोड़ के इस कॉलेज में आना दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए अच्छा रहेगा नहीं रहेगा। सो आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो regarding B Com and B Com honours Delhi university, ठीक है। सो ये चीज़ आप कर सकते हो। एंड अब बात करते हैं स्पॉट थ्री की। सो यार देखो, स्पॉट टू के अंदर अभी जो सीट्स थी ना, अप्रॉक्स अप्रॉक्स थी वो सात हज़ार सात सौ के करीब, ठीक है, सात हज़ार सात सौ सिक्सटी नाइन एग्जैक्ट नंबर ये था, सेवन सेवन सिक्स नाइन। तो इसके लिए एप्लीकेंट्स जो थे ना, जितनी भी एप्लीकेशंस गई वो गई थी उन्नीस हज़ार से भी ज़्यादा I guess. सो अगर मैं उन लोगों को डिवाइड करता हूँ ना, मतलब मैंने जो एग्जैक्ट रेशियो था मैंने उसको डिवाइड किया था, सो उसके बाद टू पॉइंट फोर एट बच्चे आ रहे थे एक सीट के लिए, मतलब आप ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मान लो दो बच्चा एक सीट पे, ठीक है। तो यार अगर दो बच्चे एक सीट पे हैं सो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी सबको भी सीट देता तब भी आधे बच्चे रह जाते, ठीक है, आधे के आधे से ज़्यादा रह जाते, जबकि जो कि इस बार हुआ भी है। बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस ये भी आए हैं, भैया मेरे को कॉलेज नहीं मिला नहीं मिला। तो हाँ, अगर अभी भी सीट्स अवेलेबल रह जाती है, जैसे कि स्पॉट राउंड वन के बाद रह गई थी इसलिए स्पॉट राउंड टू कराया गया था, तो अगर सीट्स रह जाती है तो स्पॉट राउंड थ्री भी होगा ही होगा। और ये कब पता चलेगा? जैसे ही बच्चे एक्सेप्ट कर लेते हैं उसके बाद पता चल जाएगा कि कितने बच्चों ने एक्सेप्ट किया। यार देखो, ये जो प्रोसीजर है ना, इसमें बहुत सारे बच्चों को कॉलेजेस अलॉट होते हैं और उसके बाद बहुत सारे बच्चे उसको एक्सेप्ट नहीं करते ड्यू टू सम, काफ़ी सारे रीजन्स, सम तो नहीं, काफ़ी सारे रीजन्स। तो बहुत सारे बच्चे अभी uh, मतलब जो भी उन्होंने अप्लाई कर रखा था ना, बहुत सारे बच्चे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। सो, अगर सीट्स बचेगी तो एक और चांस मिलेगा आप लोगों को दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर स्पॉट राउंड थ्री का। तो स्पॉट राउंड थ्री की अगर कोई भी अपडेट आएगी मैं आप लोगों को जल्दी से जल्दी दे दूंगा। छः तारीख तक लास्ट डेट है आपकी फीस पेमेंट की। और अगर कोई भी क्वेरी है दिल्ली यूनिवर्सिटी के रिगार्डिंग आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं मेरे दिए गए नंबर पर। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। बाकी कॉन्ग्रेचुलेशन वंस अगेन जिनको कॉलेजेस मिल गए हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।